आतंकी मसूद अजहर के संगिठन जैश मुहमद ने धमकी भर आउडियो चारी किया जिसमों उसने रामवंदिर पर हमले का जिक्र किया है आउडियो में जैश का लीडर धमकी दे रहा है कि रामवंदिर को तोड कर वहां बाबरी मस्जिद बनाने के लिए आतंकी भेजे जा रही हैं इधर सुरक्षय अलर्ट की बाद राम मंदिर के सुरक्षय बढ़ा दी गई है सुरक्षय जिन से उन्हें आउडियो की जाट शुरू करती है अयोध्य में श्री राम के जैकारे से पाकिस्तान के कान भट रहे हैं और जैश का सरगना मसूद अजर परिशान है जम्मू में लगातार हो रहे हमलों के बाद आतंकियों के नजर श्री राम जन भूमी आयोध्या पर है और इस वक्त जो सबसे बड़ा मस्ज़ा है वो है बापरी मस्जिद को वापस लाना 9 जून को रियासी में श्रत धालों के बस पर हमले के पाँच दिन बाद जैश मुहम्मद ने अयोध्या पर हमले की धमकी दी है राम मंदिर के बनने के बाद आतंकियों में किस कदर बौखला हट है वो कट्टर पंथियों की जीखती आवाद से साफ पता चलता है या उसकी जगा बने हुए अख्या मंदर को गिराना अल्लाह रबुलालबीन अल्लाह रबुलालबीन ने मस्जिद की हिफाज़त का तरीका उस वक्त बता दिया था जब कुरान नाजिल हो रहा था कि मस्जिद की जगा अगर मंदर बन जाए 88 सेकंड का ये धमकी वाला आडियो जैशे मुहम्मद के किसी लीडर का बताया जा रहा है जो एक जलसे में राम मंदर पर हमले की गीदर भव की दे रहा है नियोज 18 इंडिया इस वीडियो की पुश्टी नहीं करता इस आडियो के एक एक शब्द नफरत से भरे हैं और ये किसी जलसे में उकसाने वाली तक्रीरे हैं बताया जा रहा है कि ये पाकिस्तान में जैश की तरफ से भारत में नए आतन की हमले का टार्गेट फिक्स करने की तैयारी है आतन की संगठा ने एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें राम मंदर की फोटो लगाई गई है उर्दू और हिंदी में जारी इस वीडियो में इस आतन क्वादी संगठन का लीडर चेतावनी दे रहा है कि बहुत जल्द आयोध्या में राम मंदर पर हमला करने कुछ आतन की आएंगे वीडियो में कहा गया है कि उनके तीन साथियों ने आयोध्या में बलिदान भी दिया है इसके लिए जो पोस्टर जारी किया गया है उसमें राम मंदर की फोटो के ओपर उर्दू में लिखा हुआ है कि राम मंदर तोर देंगे वहें सातंकी हमले की जानकारी मिलने के बाद पुलिस प्रशासन अलर्ट हो गया है मंदर की सुरक्षा बढ़ा दी गई है सूत्रों के मताबिक भारती ए खुफिया एजेंसियों ने इस पर अलर्ट भी जारी किया है सूत्रों के मताबिक साल 2001 में भी पाकिस्तान ने तीन आत्मगाती आतंकियों को आयोध्या भेजा था लेकिन इन्पुट के आधार पर उन्हें पहले ही मार गिराया गया इसलिए आयोध्या हमेशा से आतंकियों के निशाने बर रही है यही कारण है कि केंद्र सरकार अब अयोध्या में आतंकिवाद विरोधी नैशनल सेक्योर्टी गार्ड के हब को स्थापित करना चाहती है पुलिस ने सट्टे बाजी की बड़ी गैंक परदपाश किया और इस दोरान सटोरियों के घर से इतने रुपे बरामद हुए कि नोटों का पहाड लग गिया इतने रुपे मिले कि गिनने के लिए मशीन मंगानी पड़ी कैसे चल रहा था सट्टे बाजी का ये खेल आई चाहते हैं नोटों का ये पहाड जिसने भी देखा दंग रह गया सट्टे बाजी की काली कमाई है नोटों की इतनी गड़ियां के पुलिस को गिनने के लिए मशीन मंगमानी पड़ी 15 करोड रुपए है ये, वो जैन पुलिस में 60 बाजी पर बड़ी कारवाई करते हुए नोट जब किये है पुलिस ने कृष्णा विहार के पास 19 ड्रीम कॉलोनी और मुसद्दी पुरा इलाके में बिल्डर प्यूष चोपडा के खर छापे की कारवाई कर करोणों कैश के साथ ही चांदी के सिलिया, यूरो, पाउंड, यूएस डॉलर, हंगरी यूरो, पॉलिश मुद्रा, नेपाली रुपए भी परामत किये पुलिस ने इस वामले में नौ लोगों को गिराफ़तार किया है करनसी का अब भी असेस्मेंट कराया जा रहा है इसमें ग्रोड भी है, टॉलर्स भी है, पाउंड भी है, अंगरी की करनसी में है, अलगल साथ देशों की करनसी है इसका अभी असेस्मेंट जो वाल्यू एरोग से कराया है अभी जो नौ लोग हमने पकने हैं यहां पर अभी आये थे और इसके संपर्ख में अलग-अलग जगा पर आये थे इसलिए यूके में जाके इस तरह से बेटिंग करना लग-णर एक्स्चेज की सिख्या था और ये लोग पंजाब और निबाएडा निबच के रहने वाले इसके संपर्ख में जो और इहां पर इसके ज़र के आपने रासे की पुलिस को सूचना मिली थी कि ट्रीम्स कॉलनी के एक मकान में बिल्डर प्यूश चोपड़ा अंतरराश्ट्री अस्तर पर सक्ता खिला रह है उसके साथ पंजाब, राजस्थान और मत्यप्रदेश के लोग भी हैं सूचना मिलते ही पुलिस ने घर पर दबिश दी यहां T20 वर्ल्ड कप में खेले जा रहे बांगलादेश नीदरलेंड मैच पर सक्ता लगाया जा रहा था पुलिस ने मौके से 41 मोबाइल फोन, 11 लै है कि सभी आरोपियों को कोड़ में पेश कर रिमांड ली जाएगी, आरोपियों के आप राधिक रेकॉर्ड भी खंगाले जा रहे हैं, बताये जा रहा है कि प्यूज चुप्ला घर से ही सट्टा संचालित करता था, इसमें मुनाफ़ा होने पर उसमें अपनी टीम भी बना साथे साथ इस वक्ते के लिए क्योंकि इसका फॉरेंड ट्रेवल भहुत रहा है, इसके लिए अपने बहुत जदी हुआ है, एक से दोगन देने में एक मिनोसी बें जावी कर रहे हैं, ताकि ये देश से गई बाधना शुप्ला बताया जा रहा है कि एक बार में पचास साथ किताब जब्त किया है, पुलिस का कहना है कि प्यूश परिवार के साथ लात्तविया देश भागने की फिराग में था, पुलिस ने उसकी गिरफतारी के लिए लोकाउट नोटिस जारी किया है